Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम देखने वाले हैं एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है what is meant by resources, what is their importance in our life. तो इस क्वेश्चन का मतलब है कि रिसोर्स का मतलब क्या होता है, ओके। और आगे बोला गया है इन resources का हमारी लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस, कौन सा महत्व है, ये हमको बताना है। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। एनीथिंग, कोई भी चीज या कोई भी मटेरियल, कोई भी सामान, उसको हम रिसोर्स बोल सकते हैं सिर्फ और सिर्फ तब जब वो फुलफिल करता है, पूरी करता है नीड्स यानी कि जरूरतें इंसान की। ओके स्टूडेंट्स, यानी कि किसी भी इंसान की अगर कोई भी नीड्स को कोई भी चीज पूरी करता है, फुलफिल करता है, तो उसको हम रिसोर्स बोलेंगे। तो जैसे कि स्टूडेंट्स मान लीजिए आपको गर्मी हो रही है, आपने बटन दबाए, पंखा चालू हो गया, तो फैन क्या है आपके लिए रिसोर्स है, क्योंकि उसने आपकी नीड को, आपकी जरूरत को पूरा किया है, फुलफिल किया है। तो इस तरीके से कोई भी चीज, एनीथिंग या कोई भी मटेरियल, उसको हम रिसोर्स बोलेंगे सिर्फ और सिर्फ तब जब वो इंसान की नीड्स को, जरूरत को फुलफिल करता है, पूरा करता है। जैसे कि तो पानी जो है वो रिसोर्स है हमारे लिए, क्योंकि because it quenches thirst. Quenches यानी कि बुझाना, थर्स्ट यानी कि प्यास, तो पानी हमारे लिए रिसोर्स है क्योंकि वो प्यास को बुझाता है। उसके अलावा इरिगेट्स फील्ड्स यानी कि जमीन को, जहाँ पे खेती किसानी होती है उस फील्ड्स को इरिगेट करता है, पानी देने के लिए काम आता है। एंड यूज्ड फॉर क्लीनलीनेस, साफ सफाई के लिए यूज होता है। कुकिंग फूड, खाना बनाने के लिए भी यूज होता है। इसके अलावा ईटीसी यानी कि बहुत सारी चीजों में वाटर जो है वो यूज होता है। लाइकवाइज, ऐसे ही सिमिलरली यानी कि इसके जैसे ही ऑल दोज थिंग्स, वो सारी की सारी चीजें विच हेल्प, जो कि हेल्प करती है to meet the needs of human, इंसानों की जरूरतों को पूरा करने के लिए जो भी चीजें यूज होती है उसको हम बोलते हैं resources. ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? तो कुल मिलाकर के resources क्या है? हर वो चीज जो इंसान की जरूरत को पूरा करने के लिए यूज होती है उसको हम बोलते हैं resources. अब इन resources का हमारे लाइफ में इंपॉर्टेंस क्या है, तो चलिए देखते हैं। कोई भी रिसोर्स क्योंकि वो किसी भी इंसान की नीड को पूरा करता है, जरूरत पूरा करता है, इसलिए जो resources हैं वो इंसान की लाइफ को ईजी बनाता है और हैप्पी बनाता है, खुश कर देता है उसको। तो एक्चुअली क्या है स्टूडेंट्स, जो एंशिएंट पीरियड है, जो पुराने समय की बात कर रहे हैं हम, तो पुराना समय यानी कि एंशिएंट पीरियड जो है उसमें ह्यूमन जो है यानी कि जो इंसान थे वो फुल्ली डिपेंडेंट थे, पूरा डिपेंड करते थे नेचर पर। तो ग्रेजुअली यानी कि धीरे धीरे इंसान ने अपना इंटेलिजेंस, अपना दिमाग यूज किया, अपनी स्किल्स को यूज किया और उसके जरिए उन सारी नेचुरल थिंग्स को, भगवान की बनाई हुई चीज़ों को यूज किया जिससे कि उसकी ज़रूरतों को उसने पूरा किया। यानी कि स्टूडेंट्स, इंसान ने धीरे धीरे अपने इंटेलिजेंस से, अपने दिमाग से, अपने स्किल्स से भगवान की दी हुई चीज़ों को, नेचुरल थिंग्स को बहुत ज़्यादा मैक्सिमम यूज़ किया ताकि उसकी ज़रूरतें पूरी हो सके। टुडे दोज कंट्रीज, आज वो सारे देश कंसीडर किए जाते हैं, माने जाते हैं मोर प्रॉस्पेरस, ज़्यादा सक्सेसफुल, ज़्यादा पैसे वाले, ज़्यादा रिच, जिनके पास मोर resources हैं, ज़्यादा resources हैं। तो कुल मिलाकर के जिस भी देश के पास ज़्यादा resources हैं वो ज़्यादा प्रॉस्पेरस माना जाता है। प्रॉस्पेरस यानी कि ज़्यादा धनी, ज़्यादा रिच, ज़्यादा सक्सेसफुल माना जाता है जिसके पास ज़्यादा resources होते हैं। तो आज के समय में, टुडे यानी कि आज के समय की बात करते हैं, तो resources जिसके पास अवेलेबल होते हैं वो हो जाता है, बिकम्स यानी कि हो जाता है प्रोग्रेस का इंडिकेशन। यानी कि कोई भी देश कितना तरक्की कर रहा है उसके लिए हम उसके पास देखते हैं कि कितने resources हैं, कितने resources अवेलेबल है, ये बताता है कि वो कितना प्रोग्रेस कर रहा है, कितनी तरक्की कर रहा है। तो उस प्रोग्रेस का इंडिकेशन है, उस तरक्की का संकेत है, उसके जरिए हमको पता चल जाता है कि वो देश कितना तरक्की कर रहा है, कितनी प्रोग्रेस कर रहा है, उसका इंडिकेशन होता है। इसलिए जो resources हैं उनका बहुत ही महान महत्व है, ग्रेट इंपॉर्टेंस है हमारी लाइफ में। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? आई होप स्टूडेंट्स आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।